हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। अभी आप लोग जैसे कि न्यूज़ सुन रहे होंगे या कहीं ना कहीं फेसबुक पे, इंस्टा पे, ट्विटर पे या यूट्यूब पे आप लोग देख रहे होंगे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर को बैन किया जाने वाला है छब्बीस तारीख या छब्बीस तारीख के बाद से। ऐसा क्यों हो रहा है ये, और ये सच है या बिल्कुल गलत है? तो बता दूँ ये चीज़ सच है कि इनको बैन किया जा सकता है, लेकिन ये बैन होंगे अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ है, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो गाइडलाइन इनको दी थी, जो गाइडलाइन दी थी उसकी जो लास्ट डेट है वो आज आज है 25 मई। अगर आज की तारीख तक ये लोग अगर वो गाइडलाइन को फॉलो नहीं करते या जो पॉलिसीज़ उन्होंने निकाली उसको फॉलो नहीं करेंगे तो 100% Facebook, Twitter और इंस्टाग्राम 26 तारीख के बाद से बैन हो जाएगा और इंडिया में अवेलेबल नहीं होने वाला है। ये केवल इंडिया लेवल पर ही बैन होगा क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने जो रूल्स निकाले उनको ये फॉलो नहीं करते हैं। इन केस मान लीजिए फॉलो कर लेते तो आगे कंटिन्यू रख पाएंगे। अब जो गाइडलाइंस है वो कुछ इस तरह से है कि जो सेक्सुअल कंटेंट है वो नहीं होना चाहिए, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जो लोगों को हर्ट करती है, हार्म करती है, चाहे वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो वो, या फेक मैसेज, फेक वीडियो हो सकता है या इमेज हो सकती है। ऐसी चीज़ें जब स्क्रॉल होती है तो कुछ ना कुछ यहाँ पर सोशली प्रॉब्लम आती है। तो उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने कुछ गाइडलाइंस बनाई थी और ये इन लोगों के सामने पेश की थी। काफ़ी समय हो चुका है, दो से ढाई महीने, बट अभी तक किसी ने भी उसको फॉलो नहीं किया है और आज उसकी लास्ट डेट। अगर ये फॉलो कर लेते हैं तो कंटिन्यू रख पाएंगे। बट जहाँ तक मेरा ख्याल है, इंडियन मार्केट अगर देखा जाए तो बहुत बड़ा मार्केट है। कोई भी सोशल मीडिया कंपनी यहाँ पर इसको लीव नहीं करने वाली, छोड़ने नहीं वाली। तो सेवेंटी परसेंट जहाँ तक मुझे लगता है कि ये कंपनियाँ इस इंडियन मार्केट को तो नहीं छोड़ेगी, मतलब हंड्रेड परसेंट गाइडलाइन फॉलो करने ही वाली है। तो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, डोंट वरी अबाउट दैट. ये जो कंपनियाँ फॉलो करेगी और ये आगे भी कंटिन्यू रखेगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ा मार्केट है तो उसको ये लोग छोड़ने नहीं वाले हैं और ये लोग पीछे भी नहीं हटने वाले हैं, क्योंकि जो गाइडलाइंस गवर्नमेंट ने निकाली वो आगे देखा जाए तो काफ़ी सही है कि तोड़ मरोड़ के चीज़ों को पेश किया जाता है सोशल मीडिया पे, लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं गलत वे में, चाहे वो पॉलिटिकली हो या नॉर्मली हो, सोशली। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन बनाइए और हंड्रेड परसेंट कंपनियाँ फॉलो करेगी। तो आप मेरे हिसाब से तो निश्चिंत रहिए, सेवेंटी परसेंट की कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। Thank you so much for watching.